Hello and welcome to Sports Fact. तो Novak Djokovic, जिनको लेकर बहुत सारी चर्चा चल रही है वीजा कैंसिलेशन को लेकर और कोविड वैक्सीनेशन को लेकर, उनके ऊपर एक बहुत बड़ी अपडेट आई है। देखिए, आज उनकी सुनवाई थी ऑस्ट्रेलिया में और सुनवाई के बाद ये साफ हो गया है कि उनका वीजा कैंसिल नहीं किया जाएगा। कोर्ट ने ये ऑर्डर दिया है कि उनका वीजा कैंसिल नहीं किया जाएगा, इमिग्रेशन डिटेंशन से भी उनको हटाया जाएगा। इमिग्रेशन डिटेंशन से उनको काफी छूट मिली है। इस बीच आपको बता दें कि डिटेंशन सेंटर को लेकर जो भी वो थे, जो भी सिचुएशंस चल रहे थे डिटेंशन सेंटर को लेकर, उनसे उनको काफी मदद मिली है, छूट मिली है उनको। आ, उनका वीजा कैंसिल नहीं हो रहा है। देखिए, काफी सारे लोग प्रोटेस्ट में जरूर उतर गए थे Djokovic को लेकर। तीन दिन से वो ऑस्ट्रेलिया के पार्क होटल में थे, उनको पार्क होटल में तीन दिन से रखा गया था, वीजा कैंसिल करने की बातें चल रही थी, लेकिन आखिरकार आखिरकार कोर्ट ने ये ऑर्डर दे दिया है कि वीजा कैंसिल नहीं होगा और वो मैच खेलते हुए नजर आएंगे। आपको बता दें कि Djokovic Djokovic 17 जनवरी को Australian Open में खेलते हुए नजर आएंगे। 17 जनवरी को वो दिखेंगे खेलते हुए। Australian Open के लिए ही वो Melbourne आए थे, लेकिन उनको एयरपोर्ट पे ही रोक दिया गया था, एंट्री नहीं दी जा रही थी, वीजा कैंसिलेशन की बातें चल रही थी। इन सब पर आज सुनवाई की गई और फाइनली ये तय कर दिया गया कि उनका वीजा कैंसिल नहीं होगा। और इस बीच आपको यह भी बता देते हैं कि वीजा कैंसिलेशन और कोविड वैक्सीनेशन को लेकर मुद्दा चल रहा था उनके ऊपर, लेकिन फाइनली देखिए कोर्ट ने यह साफ कर दिया है कि उनको जो डिटेंशन था, इमिग्रेशन डिटेंशन से उनको हटाया जाएगा, इमिग्रेशन डिटेंशन से Djokovic को आ, हटाया जाएगा। देखिए, ये अभी की अपडेट थी Djokovic को लेकर। ऐसे ही अपडेटेड फैक्ट्स के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहिएगा और प्लीज अगर वीडियोस पसंद आते हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले, बेल आइकन को याद से प्रेस कर ले ताकि नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम आप तक पहुंचती रहे।